तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है कि identify the product which represents the solid state in the above reaction. यहाँ पे बोल रहा है कि यहाँ पे जो रिएक्शन हो रहा है जिसको हम समझेंगे उसमें कौन सा प्रोडक्ट जो है ना सॉलिड स्टेट माने ठोस में है, सॉलिड में है, जिसको हमको बताना है कि इसमें क्या बोलता है कि टेस्ट ट्यूब में सोडियम सल्फेट सॉल्यूशन जो है ना है पहला वाला टेस्ट ट्यूब में, और इसको दूसरे टेस्ट ट्यूब में हम लोग मिला रहे हैं जिसमें बेरियम क्लोराइड सॉल्यूशन है। तो जब इसको मिलाएंगे दोनों के बीच में रिएक्शन होगा तो जो प्रोडक्ट बनेगा उसमें सॉलिड स्टेट में कौन रहेगा। देखिए सोडियम सल्फेट जब बेरियम क्लोराइड के साथ रिएक्ट करता है तो बेरियम सल्फेट बनता है और सोडियम क्लोराइड हमको मिलता है। यहाँ पे ध्यान देंगे तो जो सॉलिड है ना वो बेरियम सल्फेट है, क्योंकि जब रिएक्शन होता है तो प्रोडक्ट में हमको बेरियम सल्फेट का वाइट प्रेसिपिटेट मिलता है। ठीक है, तो जो क्वेश्चन पूछ रहा है उसका आंसर तो हो जाएगा बेरियम सल्फेट। लेकिन आने वाले एग्जाम में हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट इस टाइप के रिएक्शन हैं जिसमें इस टाइप का क्वेश्चन जो है ना पूछा जा सकता है। ये जो रिएक्शन है ना वो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है और एनसीईआरटी बुक के फिगर जो 1.9 से एज it is उठाया गया है और यहाँ पे रिएक्शन को काफ़ी अच्छे से समझाया गया है। इसके साथ में इसके ऊपर में जितने भी रिएक्शन हैं, जैसे कि यहाँ पे लेड जो है ना कॉपर क्लोराइड के साथ में रिएक्ट करके लेड क्लोराइड बना रहा है और कॉपर जो है ना यहाँ पे निकल रहा है, डिस्प्लेस हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए कॉपर सॉलिड है और लेड क्लोराइड जो है ना यहाँ एक्वस के फॉर्म में है। सिमिलरली इसके ऊपर में हम देखते हैं कि जिंक जो है वो कॉपर सल्फेट के साथ में रिएक्ट कर रहा है तो जिंक सल्फेट और कॉपर बन रहा है। इसमें जिंक सल्फेट जो है ना वो एक्वस है और इसके ऊपर में आयरन जब कॉपर सल्फेट के साथ रिएक्ट कर रहा है तो आयरन सल्फेट बना रहा है और इसमें भी कॉपर जो है ना वो डिस्प्लेस हो रहा है। तो इस प्रकार के जो रिएक्शन आपके बुक में हैं उनमें जो स्टेट्स ऑफ द प्रोडक्ट्स है और रिएक्टेंट्स हैं, जैसे कि यहाँ पे सिल्वर ब्रोमाइड जब सनलाइट में आता है तो सिल्वर और ब्रोमीन में ये टूट जाता है, सिल्वर भी यहाँ पे सॉलिड है और ब्रोमीन जो है ना यहाँ पे गैस है। तो ये जो सारे के सारे रिएक्शन है ना और उनके जो स्टेट हैं उनको काफ़ी अच्छे से आपको याद कर लेना है। जैसे लेड नाइट्रेट जो कि सॉलिड होता है उसको हीट करने पे हमको सॉलिड लेड ऑक्साइड बनता है, लेकिन साथ ही साथ गैस के फॉर्म में हमको नाइट्रोजन ऑक्साइड और ऑक्सीजन मिलता है। सिमिलरली जो लाइम स्टोन सॉलिड होता है उसको हीट करने पे क्विक लाइम बनता है, वो भी सॉलिड होता है, लेकिन यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड हमको गैस के फॉर्म में मिलता है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट है, जो क्वेश्चन कई बार आ चुका है, वो इस रिएक्शन से है कि जब फेरस सल्फेट को हम लोग हीट करते हैं तो फेरिक ऑक्साइड बनता है। याद रखिएगा फेरिक ऑक्साइड का जो फार्मूला है ना वो एफ ई ट्वाइस ओ थ्राइस है और गैस में हमको सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड मिलता है। इतने को अगर आप याद कर लेंगे ना तो 100% मान के चलिएगा कि एक नया क्वेश्चन इससे ज़रूर आएगा।
इसमें क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, the colour of the solution observed after 30 minutes of placing zinc metal to copper sulphate solution is. इसमें पूछ रहा है कि जो कलर होगा सॉल्यूशन का वो क्या होगा अगर हम लोग जिंक मेटल को कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में डाल दें 30 मिनट्स तक। तो चलिए इसको काफ़ी डिटेल में हम लोग समझते हैं। देखिए, इस टाइप के सारे क्वेश्चंस के लिए आपको जो रिएक्टिविटी सीरीज है ना वो एकदम 100% याद होना चाहिए। तो इसमें आप ध्यान देंगे तो जो कॉपर है वो काफ़ी नीचे है रिएक्टिविटी सीरीज में। इससे जो ज़्यादा रिएक्टिव एलिमेंट है ना वो बहुत सारे हैं, जैसे कि पोटेशियम है, सोडियम है, बेरियम है, कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, एल्यूमिनियम है, zinc, iron, nickel, tin, lead और हाइड्रोजन। ये सब के सब कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव हैं। मतलब अगर कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में इनको डाला जाए तो ये क्या करेंगे, कॉपर को डिस्प्लेस कर देंगे। ठीक है, ये समझ में आ गया आप लोगों को। और इससे कम रिएक्टिव जो है ना वो चार एलिमेंट हैं, मरकरी है, सिल्वर है, गोल्ड है और प्लेटिनम है। अगर इनको डाला जाए तो ये जो है ना कॉपर को डिस्प्लेस नहीं कर पाएंगे, कोई रिएक्शन वहाँ पे नहीं होगा। अब इस क्वेश्चन में देखिए आप समझ गए होंगे कि क्या हुआ होगा कि अगर जिंक मेटल को हम 30 मिनट्स तक डालते हैं कॉपर सल्फेट में तो ये कॉपर को डिस्प्लेस कर देगा, जिसके कारण कॉपर सल्फेट का जो सॉल्यूशन ब्लू होता है वो कलरलेस हो जाएगा। ठीक है, लेकिन इसमें एक चीज़ और बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर इस टाइप के बाकी सॉल्यूशन पूछे जाते हैं तो उनके कलर क्या-क्या होते हैं। तो देखिए यहाँ पे वीडियो को पॉज करके और जो मैं बोल रहा हूँ उसको ध्यान से सुन के ये सारे के सारे जो सॉल्यूशन है ना उनके कलर को आप लोग याद कर लीजिएगा, ताकि आने वाले एग्जाम में कोई भी गलती आपसे ना हो। जैसे कि पोटेशियम आयोडाइड, इसका कलर होता है light brown, lead iodide yellow, zinc sulphate white, barium sulphate white colour, ferrous sulphate green, copper sulphate blue, carbon nitrate blue, copper chloride blue green, zinc sulphate colourless, silver chloride white और कॉपर हाइड्रोक्साइड ग्रीन। तो इतने जो सॉल्यूशन है ना उनके कलर को आपको बिल्कुल याद करके रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, mild non corrosive basic salt is. तो देखिए यहाँ पे चार साल्ट दिए हुए हैं, जिसमें पहला है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, दूसरा है सोडियम क्लोराइड, तीसरा है सोडियम हाइड्रोक्साइड और चौथा है सोडियम बाइकार्बोनेट। इन चारों में से हमको बताना है कि कौन सा जो है ना वो नॉन कोरोसिव बेसिक साल्ट है। देखिए जब स्ट्रॉन्ग एसिड, जैसे कि इसमें हाइड्रोजन क्लोराइड दिया हुआ है, वो स्ट्रॉन्ग बेस सोडियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्ट करता है तो जो साल्ट बनता है, जो कि यहाँ पे सोडियम क्लोराइड बन रहा है, वो न्यूट्रल होता है। जब स्ट्रॉन्ग एसिड वीक बेस से, जैसे कि इसमें अमोनियम हाइड्रोक्साइड दिया हुआ है, उससे रिएक्ट करता है तो जो साल्ट बनता है, जैसे कि यहाँ पे अमोनियम क्लोराइड बन रहा है, वो एसिडिक नेचर का होता है। जब वीक एसिड एसिटिक एसिड जो यहाँ पे दिया हुआ है स्ट्रॉन्ग बेस से रिएक्ट करता है सोडियम हाइड्रोक्साइड से, तो जो साल्ट बनता है, जैसे कि यहाँ पे सोडियम एसीटेट बन रहा है, वो बेसिक साल्ट होता है।
और वीक एसिड जब वीक बेस से रिएक्ट करता है, जैसे कि यहाँ पे अमोनियम हाइड्रोक्साइड दिया हुआ है, तो यहाँ पे जो साल्ट बन रहा है वो न्यूट्रल साल्ट होता है, अमोनियम एसीटेट जो यहाँ पे बन रहा है, ठीक है। तो इनको आपको ध्यान में रखना है। इसमें हमको अच्छे से याद करके रखना है कि सोडियम क्लोराइड जो है ना वो न्यूट्रल साल्ट है, अमोनियम क्लोराइड जो है ना वो एसिडिक साल्ट होता है, और सोडियम कार्बोनेट ये एक बेसिक साल्ट होता है, ठीक है। मतलब सोडियम कार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट ये हल्के से बेसिक होते हैं, इसीलिए इस क्वेश्चन का आंसर होगा सोडियम बाइकार्बोनेट। और इसके बेसिक नेचर के कारण ही इसको हम लोग बेकिंग में और जब एसिडिटी होता है तो एंटासिड के रूप में हम लोग इसको यूज करते हैं, क्योंकि ये क्या करता है, एसिड को न्यूट्रलाइज कर देता है। और इसका पीएच जो है ना सेवन से ज़्यादा 8.3 होता है, क्योंकि सेवन से ज़्यादा जो पीएच होता है वो बेसिक नेचर के होते हैं और सेवन से लेस जो होते हैं ना वो एसिडिक नेचर के होते हैं। और ये फास्टर कुकिंग में भी मदद करता है। तो इससे रिलेटेड और भी क्वेश्चन आ सकते हैं, इसीलिए इनको आपको याद करते जाना है। अब इसमें क्वेश्चन नंबर फोर है, on adding dilute sulphuric acid to a test tube containing a metal X, a colourless gas is produced when a burning match stick is brought near it, which of the following correctly represents metal X। तो देखिए एक क्वेश्चन जो है ना कई बार आ चुका है। बेसिकली इसमें बोल रहा है कि मेटल का जब रिएक्शन एसिड के साथ में होता है तो क्या होता है। जैसे मैं बता चुका हूँ आप लोगों को, रिएक्टिविटी सीरीज को काफ़ी अच्छे से याद कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन से ऊपर में जो एलिमेंट दिए हुए हैं ना उसमें सोडियम जो है ना वो हाइड्रोजन से ज़्यादा रिएक्टिव है। इसके कारण से क्या होगा, सोडियम जब रिएक्ट करेगा तो वो हाइड्रोजन को डिस्प्लेस करेगा और हाइड्रोजन गैस के फॉर्म में निकलेगा H two S O four से, ठीक है। और यहाँ पे देखिए सिल्वर जो है ना उससे लेस रिएक्टिव है, यहाँ पे सल्फर नहीं दिया हुआ है, लेकिन सल्फर भी रिएक्टिविटी सीरीज में हाइड्रोजन के नीचे आता है। अब देखते हैं इसमें हो क्या रहा है। तो देखिए यहाँ पे जो एलिमेंट एक्स है ना माने सोडियम, वो एच टू एस ओ फोर से रिएक्ट करके सोडियम सल्फेट बना रहा है और यहाँ पे हाइड्रोजन गैस बाहर निकल रहा है। और ये जो हाइड्रोजन गैस काफ़ी ज़्यादा इनफ्लेमेबल होता है और उसके पास अगर हम लोग माचिस की तिल्ली को जला के ले जाते हैं, मैच स्टिक को बंद करके ले जाते हैं, तो एक पॉप करके साउंड आता है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे सिमिलरली यहाँ पे सोडियम के जगह में अगर जिंक भी दिया रहता ना तो जिंक के साथ भी सेम रिएक्शन होता है कि उसमें भी हाइड्रोजन गैस बाहर निकलता है, जिंक सल्फेट बनता है। और अगर हम लोग जलती हुई माचिस की तिल्ली को उसके पास ले जाएं तो पॉप का आवाज़ आता है। अब हम अच्छे से समझ चुके हैं कि यहाँ पे जो मेटल एक्स है ना वो सोडियम है, इसीलिए इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, सोडियम। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following correctly represents sodium oxide. तो देखिए इसमें सोडियम ऑक्साइड के बारे में पूछ रहा है। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि सोडियम का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है वो होता है टू एट वन, ठीक है। इसके देखिए लास्ट ऑर्बिटल में ना वन इलेक्ट्रॉन होता है।
लेकिन जो ऑक्सीजन है उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है टू एट सिक्स, ठीक। इसको जो है ना लास्ट जो इसका ऑर्बिटल है उसमें ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए, एट कंप्लीट करने के लिए ऑक्सीजन को चाहिए दो इलेक्ट्रॉन और सोडियम के पास देने के लिए है एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो नेचुरली क्या होगा, जो सोडियम ऑक्साइड है ना उसका फार्मूला होगा एन ए टू ओ, क्योंकि ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन चाहिए तो दो सोडियम चाहिए, क्योंकि एक सोडियम जो है ना केवल एक इलेक्ट्रॉन दे सकता है। तो इसलिए जो फार्मूला बनेगा सोडियम ऑक्साइड का ओ एन ए टू ओ बनेगा। अब यहाँ पे देखते हैं उसको कैसे रिप्रेजेंट किया गया है। तो सबसे पहले देखिए ये जो ऑप्शन ए है इसमें एन ए टू प्लस बोला गया है, तो एन ए टू प्लस तो बनता ही नहीं है, इसीलिए ऑप्शन ए इसका इनकरेक्ट होगा। इसका बी देखिए टू एन ए प्लस और यहाँ पे जो ऑक्सीजन है ना उसके ऊपर दो माइनस लगाया गया है, तो इसका जो बी है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। याद रखिएगा ना, ऑक्सीजन में दो नेगेटिव साइन होगा क्योंकि इसको दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, ठीक है। और हम सोडियम में दो पॉजिटिव साइन नहीं कर सकते क्योंकि ये केवल एक इलेक्ट्रॉन दे सकता है। इसके बजाय हम सोडियम में क्या करेंगे, एक पॉजिटिव साइन करेंगे और दो सोडियम हम लोग लेंगे, है ना। तो इसको बना बना के आपको प्रैक्टिस करना होगा इस टाइप का। उसके बाद देखिए तो इसका ऑप्शन भी करेक्ट होगा। सी में देखिए, सी में बोलता है टू एन ए प्लस और टू ओ के ऊपर एक माइनस दिया हुआ है। जैसे मैं बता चुका हूँ कि ओ के ऊपर क्या होगा, टू माइनस होगा, न कि एक माइनस होगा। और सी में देखिए यहाँ पे डी होना चाहिए था, सी दिया हुआ है। यहाँ पे एन ए वन प्लस तो दिया हुआ है, लेकिन आगे में टू वगैरह कुछ नहीं दिया है, और ओ में माइनस टू दिया हुआ है जो कि करेक्ट है, लेकिन एन ए को खाली एक प्लस दे के यहाँ पे छोड़ दिया है, इसीलिए इसका ऑप्शन बी जो है ना वो करेक्ट होगा। और इस टाइप का प्रैक्टिस आपको करना पड़ेगा कि किस हिसाब से जो कंपाउंड है ना वापस में रिएक्ट करके बनते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, an element with atomic number blank will form a basic oxide. तो यहाँ पे देखिए चार एलिमेंट दिए हुए हैं, इसमें से पूछ रहा है कि कौन से एटॉमिक नंबर वाला एलिमेंट जो है ना वो बेसिक ऑक्साइड को बनाएगा। इसको याद कर लीजिएगा कि जो भी मेटल्स जिनके लास्ट ऑर्बिटल में एक से तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं आउटर मोस्ट सेल में, वो बेसिक ऑक्साइड को बनाते हैं, है ना। माने जिसके लास्ट ऑर्बिटल में या आउटर मोस्ट सेल में एक, दो या तीन इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होंगे, वो सारे के सारे मेटल्स जो है ना वो बेसिक ऑक्साइड को बनाएंगे। जबकि एसिडिक ऑक्साइड के लिए ये ज़रूरी है कि आउटर मोस्ट सेल में जो नॉन मेटल्स हैं उनमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है ना वो फोर टू एट हों, ठीक है। अगर उसमें आउटर मोस्ट सेल में फोर टू एट इलेक्ट्रॉन्स हैं तो सारे के सारे जो नॉन मेटल्स हैं ना वो एसिडिक ऑक्साइड को बनाएंगे। और यहाँ पे देखिए जो सोडियम है, हमको मालूम है, हम इसके पहले क्वेश्चन में डिस्कस कर चुके हैं कि उसका एटॉमिक नंबर इलेवन होता है और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है ना टू एट वन होता है। ये जो है ना बेसिक ऑक्साइड को बनाता है। इस क्वेश्चन में जो ए बी सी ऑप्शन है उसमें जो यहाँ पे एलिमेंट दिए हुए हैं ना उनका एटॉमिक नंबर सेवन, सेवनटीन और फोर्टीन है और आउटर मोस्ट सेल में पहले वाले में जो इलेक्ट्रॉन है फाइव है, दूसरे में सेवन है और तीसरे में जो है ना वो फोर है। ठीक है, तो हम अच्छे से समझ चुके हैं कि अगर आउटर मोस्ट सेल में four, five, six, seven, eight इतने इलेक्ट्रॉन हो तो वो एसिडिक ऑक्साइड बनाते हैं, न कि वो बेसिक ऑक्साइड बनाते हैं। तो इसका ऑप्शन डी जो है ना उसमें एटॉमिक नंबर दिया हुआ इलेवन जो कि सोडियम का है और उसका आउटर मोस्ट सेल में वन इलेक्ट्रॉन है, इसीलिए यही जो है ना वो बेसिक ऑक्साइड बनाएगा, इसीलिए इसका ऑप्शन डी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट होगा। अब इसमें क्वेश्चन नंबर सेवन है, an element M has fifty percent of the electrons filled in the third shell as in the second shell, the atomic number of M is. तो इसमें बोल रहा है कि जो थर्ड सेल है ना, मान लीजिए फर्स्ट सेल है, फिर सेकेंड सेल है, फिर थर्ड सेल है, तो जो थर्ड सेल है उसमें सेकेंड सेल के कंपेरिजन में फिफ्टी परसेंट जो है ना इलेक्ट्रॉन्स भरा हुआ है। तो हमको बताना है कि ये जो एलिमेंट है एम, इसका एटॉमिक नंबर क्या है। किसी भी एलिमेंट में फर्स्ट सेल में दो इलेक्ट्रॉन होंगे, सेकेंड सेल में एट इलेक्ट्रॉन होगा और थर्ड सेल में भी एट इलेक्ट्रॉन होगा। ठीक है, अब देखिए अगर थर्ड सेल में एट इलेक्ट्रॉन है तो क्वेश्चन में क्या बोलता है कि थर्ड सेल में इस क्वेश्चन के अनुसार सेकेंड सेल का माने एट का फिफ्टी परसेंट इलेक्ट्रॉन है, तो एट का फिफ्टी परसेंट कितना होता है, एट का आधा फोर, तो यहाँ पे एट नहीं होगा बल्कि ये फोर हो जाएगा। माने ये जो एलिमेंट एम बोलता है उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा टू एट फोर, क्योंकि इसके थर्ड सेल में सेकेंड सेल के कंपेरिजन में फिफ्टी परसेंट इलेक्ट्रॉन है। ठीक है, तो इस प्रकार से क्वेश्चन को बहुत ध्यान से आपको समझना है। तो इन सबको अगर हम लोग जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा कि two plus eight plus four, तो एट फोर ट्वेल्व और ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन। तो इसमें जो इलेक्ट्रॉन होगा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन या एटॉमिक नंबर होगा एम में, वो होगा आपका फोर्टीन। ये समझ में आ गया आप लोगों को अच्छे से। और ये जो फोर्टीन इलेक्ट्रॉनिक नंबर होता है वो सिलिकॉन का होता है, ये भी याद रखिएगा, इसको भी पूछ सकता है। ठीक है, अब हमने अच्छे से समझ लिया कि सेवन का आंसर होगा option C fourteen. Question number eight देखिए, generally food is broken and absorbed within the body of organisms. जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जो जीव होते हैं, उनके शरीर में खाना जो है वो शरीर के अंदर में ही टूटता है और एब्जॉर्ब किया जाता है, मतलब डाइजेस्ट होता है और उसके एनर्जी को सक किया जाता है। In which of the following organisms is it done outside the body. इनमें से चार ऑर्गेनिज्म दिया हुआ है, इनमें से किस ऑर्गेनिजम्स में ये जो है ना शरीर के बाहर में किया जाता है? पहला है अमीबा, दूसरा है मशरूम, तीसरा है पैरामीशियम और चौथा है लाइस। देखिए इसका आंसर होगा मशरूम। मशरूम क्या करता है, शरीर के बाहर में फूड को ब्रेक डाउन करता है, तोड़ता है और एब्जॉर्ब करता है।
क्योंकि मशरूम एक प्रकार का फंगस है और ये जो फंगस होते हैं ना वो क्या करते हैं, जो फूड है उसको छोटे-छोटे केमिकल्स में शरीर के बाहर ही तोड़ते हैं और उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं। फूड को तोड़ने के लिए ये एक प्रकार का एंजाइम रिलीज करते हैं जिसको हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स बोलते हैं। उसके बाद इनके जो नियर बाई सेल होते हैं, मतलब जो ब्रेक डाउन हुआ फूड होता है उसके किनारे के जो सेल होते हैं ना, वो सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स जो फूड से रिलीज होते हैं उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं। इस प्रकार का न्यूट्रिशन जो है ना मशरूम अपनाता है। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर जो है ना हम अच्छे से समझ चुके हैं, ऑप्शन बी होगा मशरूम। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, receptors are usually located in sense organs. जो रिसेप्टर्स होते हैं वो आमतौर पे सेंस ऑर्गन्स के ऊपर में रहते हैं। रिसेप्टर्स क्या होते हैं? जो सेंस करते हैं उन सारे सिग्नल्स को। जैसे कि मान लीजिए हमारा जीभ जो है ना वो स्वाद को सेंस करता है, उसमें रिसेप्टर्स होते हैं स्वाद को सेंस करने के लिए, उसको पहचानने के लिए। स्किन में टेम्परेचर के लिए होता है, हमारे जो ईयर होते हैं उसमें साउंड के लिए होता है, नोज में ना सुगंध के लिए होता है। ये सबको रिसेप्टर्स बोलते हैं। तो इसमें पूछता है कि gustatory receptors are present in, कि जो गस्टेटरी रिसेप्टर्स होते हैं वो किस में प्रेजेंट होते हैं। देखिए गस्टेटरी का हिंदी में मतलब होता है स्वाद। तो स्वाद हम कहाँ से लेते हैं? टंग से लेते हैं। तो ये जो रिसेप्टर्स हैं गस्टेटरी रिसेप्टर्स, ये टंग में, जीभ में प्रेजेंट होते हैं। ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं टेस्ट को सेंस करने के लिए। जो गस्टेटरी सिस्टम होता है वो ऑल्फैक्टरी सिस्टम के कंपेरिजन में काफ़ी ज़्यादा सिंपल होता है। इनमें ये जो है ना चार मेन टेस्ट को ये पहचानता है, ठीक है। कौन? हमारा जो टंग है वो, उसमें जो गस्टेटरी रिसेप्टर्स होते हैं वो, इसमें है स्वीट मीठा, सोर जो है खट्टा, साल्टी माने नमकीन और बीटर माने कड़वा। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए टंग। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, a farmer wants to grow banana plants genetically similar enough to plants already available in his field. Which one of the following methods would you suggest for this purpose? तो देखिए इसमें किसान जो है ना वो केला उगाना चाहता है, लेकिन वो केला किस प्रकार का उगाना चाहता है, जो पहले से उसके खेत में है उसी जीन पूल का केला उगाना चाहता है, वो जीन को चेंज करना नहीं चाहता, मैं नया वैरायटी का केला उगाना नहीं चाहता है। यहाँ पे जो चार मेथड दिए हुए हैं उनमें से कौन सा मेथड जो है ना इस काम के लिए उसके लिए बेस्ट रहेगा। ये बोलता है रीजनरेशन, बी है बडिंग, सी है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन और डी है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। देखिए उसके लिए बेस्ट रहेगा वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, क्योंकि वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में हमको जो नए प्लांट मिलते हैं वो जेनेटिकली सिमिलर होते हैं जो कि पहले के हमारे पास प्लांट होते हैं उसके कंपेरिजन में। क्योंकि इस मेथड में हम लोग क्या यूज करते हैं, पुराने ही प्लांट का या तो तना स्टेम से यूज करेंगे, राइजोम से यूज करेंगे, सकर से यूज करेंगे नए प्लांट को क्रिएट करने के लिए, जो कि हंड्रेड परसेंट जेनेटिकली आइडेंटिकल होते हैं जो पेरेंट प्लांट है ना उसका।
ये जो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन है ना, वो एसेक्सुअल मोड है रिप्रोडक्शन का, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। देखिए इसमें क्वेश्चन नंबर इलेवन है, height of a plant is regulated by, कि जो प्लांट का हाइट है, ऊंचाई है, वो कैसे रेगुलेट होता है। देखिए किसी भी प्लांट का हाइट जो है ना, वो रेगुलेट होता है ग्रोथ हार्मोन से, और ये जो ग्रोथ हार्मोन्स हैं वो एंजाइम से इन्फ्लुएंस्ड रहते हैं और इन एंजाइम्स में जीन का कोडिंग रहता है। ठीक है, जो सेलुलर डीएनए है उसमें एक इन्फॉर्मेशन का सोर्स होता है, जो सेल्स में ऐसे प्रोटीन बनाते हैं जो प्रोटीन कितना हाइट होगा किसी भी प्लांट का उसको उस प्लांट को बताते हैं, उस मैसेज को उस प्लांट तक ले जाते हैं, उस हिसाब से सेल डिवीजन होता है और प्लांट का हाइट जो है ना वहाँ तक पहुँचता है। अब इसमें ऑप्शन ए देखिए, DNA which is directly influenced by growth hormone. तो हमने अच्छे से समझा है कि जो डीएनए है ना वो डायरेक्टली इन्फ्लुएंस्ड नहीं होता ग्रोथ हार्मोन से, तो ये इनकरेक्ट होगा। बी देखिए, genes which regulate the proteins directly, तो देखिए ऐसा भी नहीं होता कि जीन्स जो है ना वो प्रोटीन को डायरेक्टली रेगुलेट करते हैं, तो बी भी नहीं होगा। सी देखिए, growth hormones under the influence of the enzymes coded by a gene, बिल्कुल यही है कि जो प्लांट का ग्रोथ है ना वो ग्रोथ हार्मोन्स के द्वारा होता है, जो कि एक एंजाइम के द्वारा इन्फ्लुएंस्ड रहता है, जिसमें जो कोडिंग होता है ना वो जीन का रहता है, इसीलिए इसका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और डी बोलता है कि growth hormones directly under the influence of a gene, तो ऐसा भी नहीं होता कि जो ग्रोथ हार्मोन्स हैं वो सीधे जीन्स के इन्फ्लुएंस में होते हैं, तो इसीलिए डी भी नहीं होगा। इसके बाद इसमें क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, a sportsman after a long break of his routine exercise suffered muscular cramps during a heavy exercise session, this happen due to. देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि आप अचानक से बहुत हेवी एक्सरसाइज करते हैं ना, एक स्पोर्ट्समैन है जो कि लंबे ब्रेक के बाद अपने रूटीन एक्सरसाइज के अचानक से बहुत अच्छा एक्सरसाइज करता है, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करता है, तो उसके मसल्स में ना क्रैम्प आने लगते हैं, दर्द होने लगता है उसके मसल्स में। ऐसा क्यों होता है? ठीक है, तो सबसे पहले ये जो क्वेश्चन है ना ये कहाँ से लिया गया है इसको अच्छे से हम लोग समझते हैं ताकि इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपसे बन जाए। देखिए आपके बुक में figure 5.8 breakdown of glucose by various pathways, इसको अच्छे से आपको समझना है। ग्लूकोज जिसमें सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल होता है वो साइटोप्लाज्म में प्यूरेट में कन्वर्ट हो जाता है और एनर्जी मिलता है हमको, जिसमें तीन कार्बन मॉलिक्यूल होता है। ठीक है, इसके बाद देखिए एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में ना जो कि ईस्ट में होता है एथेनॉल में कन्वर्ट हो जाता है। ये एथेनॉल मतलब एथिल अल्कोहल, जो जनरली हम अल्कोहल जिसे समझते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी देता है। अब एथेनॉल में दो कार्बन मॉलिक्यूल्स होता है, लेकिन ऑक्सीजन की कमी में सेकेंड वाला देखिए लेक ऑफ ऑक्सीजन में जो कि हमारे मसल्स में होता है ये लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, जिसमें तीन कार्बन मॉलिक्यूल होते हैं और एनर्जी देता है।
इसके बाद इसमें देखिए प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में ये माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, ये कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी रिलीज करता है। तो ये जो क्वेश्चन है ना, इसके बीच वाला जो लेक ऑफ ऑक्सीजन है यहाँ से उठाया गया है। तो ये जो स्पोर्ट्स पर्सन है, स्पोर्ट्स मैन है, चूँकि ये लंबे समय के बाद अचानक से एक्सरसाइज करता है तो इसके बॉडी में जो इसको एनर्जी चाहिए वो नहीं मिल पाता, क्योंकि ऑक्सीजन की कमी रहती है और उसके कारण इसके मसल्स में लैक्टिक एसिड बनता है और लैक्टिक एसिड बनने के कारण उसको क्रैम्प या दर्द जो है ना अनुभव होता है। इसका लास्ट लाइन याद रखिएगा कि while there is a strong demand for energy during vigorous exercise, there is a finite amount of oxygen available. क्योंकि अच्छे एक्सरसाइज में बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है ताकि बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज हो, लेकिन चूँकि ऑक्सीजन का सप्लाई लिमिटेड होता है इसीलिए वहाँ पे लैक्टिक एसिड बनता है और जो मसल्स हैं वो क्रैम्प करने लगते हैं। अब इसमें ऑप्शन ए देखिए, lack of carbon dioxide and formation of pyruvate, तो ये तो नहीं होगा। बी बोलता है presence of oxygen and formation of ethanol, ये भी नहीं होगा, हम समझ चुके हैं। सी बोलता है lack of oxygen and formation of lactic acid, बिल्कुल यही होगा कि यहाँ पे ऑक्सीजन की कमी है और लैक्टिक एसिड बन रहा है। और डी बोलता है lack of oxygen and formation of carbon dioxide, तो ये भी नहीं होगा, हम इसको समझ चुके हैं। अब इसमें क्वेश्चन नंबर 13 देखिए, an object is placed in front of a convex mirror, its image is formed. याद रखिएगा ना, कॉन्वेक्स मिरर बोल रहा है, ठीक है। मैं आप लोगों को एक ट्रिक देता हूँ कि जो रोल कॉन्वेक्स मिरर का है मिरर में, वही जो है ना वो कॉन्केव मिरर का होता है। दोनों के दोनों में एक बिल्कुल अलग टाइप का इमेज फॉर्म होता है as compare to concave mirror और कॉन्वेक्स लेंस के। तो अगर एक ऑब्जेक्ट, कोई भी चीज़ कॉन्वेक्स मिरर के सामने में रखा जाए तो उसका इमेज कैसे बनता है, चलिए इसको हम लोग समझते हैं। तो देखिए आपके बुक में जो फिगर 9.9 है ना, वो हमको बताता है कि कॉन्वेक्स मिरर में किस प्रकार की इमेज बनता है। एक्चुअल में कॉन्वेक्स मिरर में हमेशा एक वर्चुअल इमेज बनता है, चाहे ऑब्जेक्ट जो है ना मिरर के सामने में कहीं पे भी हो, ठीक है। याद रखिएगा हमेशा वर्चुअल इमेज बनता है और इरेक्ट इमेज बनता है, मतलब सीधा इमेज बनता है। तो इन दोनों चीज़ों को याद रखना है, वर्चुअल एंड इरेक्ट, ठीक है, चाहे पोजीशन कोई भी हो। बस इसमें दो तो पोजीशन होता है, अगर इन्फिनिटी में है तो जो इमेज है ना फोकस पे बनेगा मिरर के अंदर में, और ये हाईली डिमिनिश्ड होता है, पॉइंट साइज का बहुत ही छोटा होता है। अगर ये इन्फिनिटी और पोल के बीच में है मिरर के सामने में, तो जो इमेज बनेगा वो पोल और फोकस के बीच में बनेगा, और ये डिमिनिश्ड छोटा होता है, वर्चुअल और इरेक्ट होता है, माने आभासी और सीधा होता है। तो हम अच्छे से समझ चुके हैं कि इसमें जो एरर बनेगा वो अपराइट इरेक्ट होगा और हॉरिजॉन्टली फ्लिप्ड होगा।
अब इसमें देखिए ऑप्शन ए बोलता है at a distance equal to the object distance in front of the mirror. तो ऐसा तो नहीं होता कि जो डिस्टेंस है वो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस जो कि मिरर के सामने में है वही मिरर के अंदर में हो, ये भी ऑप्शन गलत होगा। बी है ये twice the distance of the object in front of mirror. तो देखिए इसमें डिस्टेंस का कैलकुलेशन जो है ना हम लोग नहीं कर सकते कि इसमें कॉन्वेक्स मिरर में, जो ट्वाइस वाला ऑप्शन है भी इनकरेक्ट होगा। सी है half the distance of the object in front of the mirror, ये भी इनकरेक्ट होगा। लेकिन डी देखिए behind the mirror and its position varies according to the object distance, बिल्कुल यही सही है कि जो है ना मिरर के अंदर में बनता है, जैसे कि हम समझ चुके हैं, और इसका पोजीशन जो है ना वो चेंज होते रहता है कि ऑब्जेक्ट जो है मिरर के फ्रंट में कितने डिस्टेंस में है इसके अनुसार, इसीलिए इसका ऑप्शन डी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 14 है, when light enters the atmosphere it strikes on extremely fine particles which deflect the rays of light in all possible directions. This is due to, कि जब लाइट जो है ना वो एटमॉस्फेयर में घुसता है तो बहुत ही छोटे-छोटे पार्टिकल के साथ टकराता है, उसके बाद जो लाइट रेस हैं वो सभी डायरेक्शंस में डिफ्लेक्ट हो जाते हैं, छितरा जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? तो ये बोलता है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। तो देखिए रिफ्लेक्शन में क्या होता है, एक लाइट रे ऐसा आता है और बाउंस बैक होके वापस चला जाता है। दूसरा इसमें बोलता है एटमॉस्फेरिक रिफ्लेक्शन। तो रिफ्लेक्शन में क्या होता है, एक लाइट ऐसा आता है और या तो नॉर्मल की तरफ बेंड होता है या नॉर्मल से दूर चला जाता है, ठीक है। तो ये तो ना रिफ्लेक्शन है, ये ऑप्शन भी इनकरेक्ट होगा, और ना ही रिफ्लेक्शन है। अब इसमें सी में बोलता है स्कैटरिंग ऑफ लाइट और डिस्पर्सन ऑफ लाइट। तो जो स्कैटरिंग ऑफ लाइट है और डिस्पर्सन ऑफ लाइट है, इसको हम लोग अच्छे से समझते हैं। देखिए जब स्मॉल पार्टिकल्स जो होते हैं ना मॉलिक्यूल्स के एटमॉस्फेयर में, जब वो लाइट को स्कैटर कर देते हैं सभी डायरेक्शंस में, इसको बोलते हैं स्कैटरिंग ऑफ लाइट। ये जो स्कैटरिंग होता है ये डस्ट, स्मोक और वाटर ड्रॉपलेट्स और छोटे-छोटे जो लोअर एटमॉस्फेयर के पार्टिकल होते हैं ना, इनके द्वारा होता है। तो स्कैटरिंग के लिए ज़रूरी है कि जो वेवलेंथ है लाइट का, वो जो पार्टिकल है ना उसके वेवलेंथ के इक्वल होना चाहिए। अगर पार्टिकल का वेवलेंथ बड़ा है तो स्कैटरिंग नहीं होगा। वहीं पे डिस्पर्सन देखिए, ये जो है ना जो स्प्लिटिंग ऑफ वाइट रेस है, माने डिस्पर्सन में क्या होता है, सफ़ेद रंग का जो प्रकाश है, वाइट लाइट है, वो मल्टीपल कलर्स ऑफ वेवलेंथ में कन्वर्ट हो जाता है, चेंज हो जाता है। और जो डिस्पर्सन है ना वो तीन प्रकार का होता है, मॉडल डिस्पर्सन, क्रोमेटिक डिस्पर्सन और मटेरियल डिस्पर्सन। ये तो डिस्पर्सन का हो गया। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, स्कैटरिंग हो रहा है, इसीलिए इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, scattering of light. Question number 15 है, in 1987 an agreement was formulated by the United Nations Environment Programme UNEP to freeze the production of X to prevent depletion of Y, X and Y respectively referred here are. तो देखिए 1987 में एक एग्रीमेंट फार्मुलेट किया गया था, बनाया गया था यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा, जिसका शॉर्ट फॉर्म है यूएनईपी, ताकि जो प्रोडक्शन है एक्स का उसको रोका जा सके, फ्रीज किया जा सके, जिससे वाई का जो डिप्लेशन है, वाई जो खत्म हो रहा था उसको बचाया जा सके। तो यहाँ पे एक्स और वाई क्या है, यूएनईपी ने ओजोन के डिप्लेशन को, ओजोन लेयर को बचाने के लिए एक मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल बनाया था, जिसको फाइनलाइज किया गया था 1987 में। इसमें जो सी एफ सीज हैं, क्लोरोफ्लोरो जो कार्बन्स हैं ना, उनको, उनके प्रोडक्शन को रोका गया था, फ्रीज किया गया था, ताकि ओजोन लेयर का जो डिप्लेशन हो रहा था ना, उसको बचाया जा सके, ओजोन को प्रोटेक्ट किया जा सके। तो इसका आंसर होगा option C, C F Cs ozone. Question number 16 है, which of the following features relates to biodegradable substances. इस चार फीचर्स में कौन से फीचर्स ऐसे हैं जो ये जो बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस होते हैं ना, उनके साथ रिलेट करते हैं। ये बोलता है broken down by biological processes, B है रिमेन इनर्ट, सी है persist in environment for long time और डी है मे हार्म द इकोसिस्टम। तो देखिए इसका आंसर होगा option A, broken down by biological processes, क्योंकि जो बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस होते हैं वो बायोलॉजिकल प्रोसेसेस के द्वारा सिंपल और नॉन हार्मफुल कंपाउंड्स में टूट जाते हैं। ये इन्वायरमेंट में लंबे समय तक नहीं रहते। जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जैसे कि बैक्टीरिया है, फंगी है, ये लोग बायोलॉजिकली डिसइंटीग्रेट कर देते हैं इनमें के कुछ सब्सटेंसेस को, जिससे नेचुरल इन्वायरमेंट में मिल जाता है, यानी खाद बन जाता है, मैन्योर बन जाता है। जो एग्जाम्पल हैं बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस के, उनमें पेपर है, फूड प्रोडक्ट्स हैं, कॉटन है, काउ डंक है और ऑर्गेनिक वेस्ट है। तो इसका आंसर होगा option A, broken down by biological processes. इसके बाद देखिए इसमें क्वेश्चन 17 टू 20, ये सब असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन हैं। इसको आप अच्छे से जानते ही हैं कि इसमें दो स्टेटमेंट होते हैं। अगर आपने ऑप्शन ए को करेक्ट किया तो असर्शन रीजन दोनों ट्रू होगा और रीजन जो है ना करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा होगा असर्शन ए को। अगर आपने बी को चुना तो असर्शन रीजन दोनों ट्रू होगा, लेकिन रीजन जो है ना वो करेक्टली एक्सप्लेन नहीं करेगा ए को। और सी में असर्शन ट्रू होगा, रीजन फॉल्स होगा, और डी में असर्शन फॉल्स होगा और रीजन ट्रू होगा। इसमें क्वेश्चन नंबर 17 है, असर्शन है कि rusting of iron is endothermic in nature. जो आयरन का रस्टिंग है, लोहे का जंग लगना है, वो नेचर में इंडोथर्मिक होता है। रीजन बता रहा है कि as the reaction is slow the release of heat is barely evident. कि जो रिएक्शन है काफ़ी धीमा होता है, इसलिए जो हीट निकल रहा है, जो गर्मी निकल रहा है, वो बेयरली एविडेंट होता है। देखिए इसमें जो असर्शन है ना कि जो रस्टिंग ऑफ आयरन है ये नेचर में इंडोथर्मिक होता है, ये फॉल्स है, लेकिन जो रीजन है ना वो ट्रू है। बेसिकली रस्टिंग जो है ना एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, इसमें एनर्जी रिलीज होता है हीट के फॉर्म में, लेकिन जो रिएक्शन है ना वो काफ़ी ज़्यादा स्लो होता है, इसीलिए जो हीट रिलीज होता है पर यूनिट टाइम में ये बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट नहीं होता, और जो हीट जनरेट होता है वो लास्ट हो जाता है।
और जो टेम्परेचर है इसके कारण बढ़ नहीं पाता, क्योंकि हीट जो जनरेट हो रहा है ना बहुत कम होता है, इतना ज़्यादा सफिशिएंट नहीं होता कि वो टेम्परेचर को बढ़ाए। और जो इंडोथर्मिक प्रोसेस होता है वो इस प्रकार के केमिकल और फिजिकल प्रोसेस होता है जो हीट को सराउंडिंग से एब्जॉर्ब करता है। इसके अपोजिट में जो एक्सोथर्मिक प्रोसेस है ना वो इंडोथर्मिक प्रोसेस का उल्टा होता है, ये हीट को रिलीज करता है। तो 17 का आंसर होगा option D, assertion is false but reason is true. अब 18 नंबर देखिए, इसमें असर्शन बोलता है probability of survival of an organism produced through sexual reproduction is more than that of organism produced through asexual mode. तो देखिए बचने का या सर्वाइव करने का जो प्रोबेबिलिटी है किसी भी ऑर्गेनिज्म का जो कि सेक्सुअल प्रोडक्शन से पैदा होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू ऐसे ऑर्गेनिज्म के जो कि एसेक्सुअल मोड ऑफ प्रोडक्शन से पैदा होता है। रीजन बताता है कि variations provide advantages to individuals for survival, क्योंकि जो वेरिएशंस होते हैं ना वो इंडिविजुअल के सर्वाइवल के लिए काफ़ी ज़्यादा एडवांटेजेस जो है ना वो प्रोवाइड करते हैं। देखिए इसमें दोनों के दोनों सही हैं, एसर्शन भी सही है और रीजन भी जो है ना वो करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है एसर्शन का। इसके कारण क्या है, देखिए जो प्रोबेबिलिटी है सर्वाइवल का किसी भी ऑर्गेनिज्म का अगर वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से पैदा होता है तो ज़्यादा होता है एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन से। इसका रीज़न क्या है कि जो वेरिएशंस है ना वो एक एडवांटेज प्रदान करते हैं इंडिविजुअल को सर्वाइवल के लिए, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है कि इसमें जीन्स जो है ना मिक्स होते हैं और उसके कारण बहुत सारे जो फीचर्स हैं ना अकॉर्डिंग टू द नीड और एटमॉस्फेयर के उसमें पैदा हो जाते हैं। जिसका मतलब है कि जो ऑफ स्प्रिंग है ना उनका जेनेटिक मटेरियल दोनों पेरेंट्स से आता है और जो वेरिएशन है वो इंट्रोड्यूस हो जाता है। ये जो वेरिएशंस हैं वो जो आने वाला पीढ़ी है ऑफ स्प्रिंग है उसको हेल्प करता है ताकि जो इन्वायरमेंट है उसके साथ वो अच्छे से अडेप्ट कर सके और अच्छे से सर्वाइव कर सके। इसके बजाय जो एक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है इसमें केवल एक पेरेंट होता है, इसमें कोई वेरिएशन जो है ना नहीं होता, जिसके कारण अगर इन्वायरमेंट में चेंज आता है तो उनका सर्वाइव करना काफ़ी कठिन होता है। तो 18 का आंसर होगा option A, both A and B are true and the reason is the correct explanation of assertion. Question number 19 में असर्शन है, a compass needle is placed near a current carrying wire, the deflection of the compass needle decreases when the magnitude of the current in the wire is increased. तो देखिए एक वायर में करंट फ्लो हो रहा है, इसके पास में एक कंपास नीडल है और इसमें एक इंडिकेटर है जो कि डिफ्लेक्शन को दिखा रहा है। तो इसमें बोल रहा है कि जो कंपास नीडल में जो इंडिकेटर का डिफ्लेक्शन है वो कम होने लगता है अगर हम लोग करंट का जो इंटेंसिटी है ना या मैग्नीट्यूड है उसको बढ़ा रहे हैं तो। तो देखिए ऐसा तो नहीं होता है, अगर हम लोग करंट को बढ़ाएँगे तो जो मैग्नेटिक फील्ड बनता है इस करंट के कारण वो भी बढ़ेगा, तो डिफ्लेक्शन भी बढ़ेगा। इसको हम लोग और अच्छे से समझेंगे। अब रीजन बता रहा है कि the strength of a magnetic field at a point near the conductor increases on increasing the current. ये बिल्कुल सही है कि मैग्नेटिक फील्ड का जो स्ट्रेंथ है ना वो कंडक्टर के पास में बढ़ने लगता है अगर करंट को बढ़ाया जाए तो।
देखिए, इलेक्ट्रिकल करंट और मैग्नेटिक फील्ड में हम जानते हैं कि करंट कैरिंग कंडक्टर एक मैग्नेटिक फील्ड बनाता है अपने चारों तरफ, और जो इसका इंटेंसिटी है मैग्नेटिक फील्ड का वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है जो मैग्नीट्यूड है करंट का जो कि कंडक्टर में बह रहा है उसके। इसका मतलब क्या होगा कि अगर हम लोग करंट को बढ़ाएंगे तो यहाँ पे जो इंटेंसिटी है मैग्नेटिक फील्ड का जो कि वहाँ पे पैदा हो रहा है वो भी बढ़ने लगेगा करंट कैरिंग कंडक्टर के चारों तरफ। इसीलिए जो एसर्शन है ये बोल रहा है कि डिफ्लेक्शन जो है ना कंपास का वो कम होगा अगर करंट को बढ़ाया जाए कंडक्टर में, तो ये जो है ना गलत है, क्योंकि हमको मालूम है कि जो डिफ्लेक्शन है ना वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है जो इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड पैदा हो रहा है करंट कैरिंग कंडक्टर के द्वारा, और जो मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी है वो भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मैग्नीट्यूड ऑफ करंट के। इसका मतलब क्या है कि जो डिफ्लेक्शन होगा निडल में वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा जो करंट बह रहा है कंडक्टर में ना उसके मैग्नीट्यूड के। मतलब मान लीजिए एक एम्पियर हम लोग बढ़ाएंगे तो जितना डिफ्लेक्शन होगा, तो दो एम्पियर बढ़ाएंगे तो और ज़्यादा वहाँ पे डिफ्लेक्शन होगा। इसी कारण से इसका जो एसर्शन है ना वो कम्प्लीटली फॉल्स है, क्योंकि जो डिफ्लेक्शन है ना उसको बढ़ना चाहिए अगर करंट कंडक्टर में बढ़ रहा है तब। लेकिन जो रीजन है ना वो बिल्कुल सही है, क्योंकि रीजन जो बता रहा है ना उसी के हिसाब से जो डिफ्लेक्शन है ना वो बढ़ता है। तो इसका आंसर हो जाएगा option D, assertion is false but reason is true. इसमें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, एसर्शन है कि biodegradable substances result in the formation of compost and natural replenishment. जो बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस होते हैं वो कंपोस्ट को बनाते हैं और प्राकृतिक तौर पे नेचुरली रिप्लेनिश कर देते हैं। रीजन बताता है, ध्यान से सुनिएगा। It is due to break down of complex inorganic substances into simple organic substances. कि रीजन में बोल रहा है कि ये जो इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस काफ़ी कॉम्प्लेक्स होते हैं उनको सिंपल ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस में ब्रेक डाउन करके किया जाता है। तो देखिए, चूंकि हम लोग समझ चुके हैं तो इसका जो एसर्शन है ना बिल्कुल ट्रू है। जो बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस होते हैं वो ऑर्गेनिक वेस्ट मटेरियल होते हैं जिनको हम लोग कंपोस्ट में या सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स में बायोलॉजिकल प्रोसेस के द्वारा तोड़ सकते हैं। ये जो सब्सटेंसेस होते हैं ये डिकम्पोज हो जाते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के द्वारा, जैसे कि फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, ह्यूमन वेस्ट है। और ये जो प्रोसेस है रिसाइकलिंग ऑर्गेनिक वेस्ट का, जिसमें जो वेजिटेबल के कचरे होते हैं, लेफ्ट ओवर फूड होते हैं, पत्ते होते हैं, इनको अगर हम लोग गड्ढे में दबा दें तो इसको कंपोस्टिंग बोलते हैं। ये जो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट होता है ना, इनमें कुछ इनऑर्गेनिक मटेरियल भी शामिल होते हैं जिनको बैक्टीरिया के द्वारा डिकम्पोज किया जा सकता है। ऐसे मटेरियल्स में जिप्सम है और इनके जो प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि प्लास्टर बोर्ड है, इनको सिंपलर सल्फेट्स में हम लोग कन्वर्ट करके बायोडिग्रेड कर सकते हैं। देखिए, हम लोग अच्छे से समझ चुके हैं कि जो कॉम्प्लेक्स इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस होते हैं ना उनको ब्रेक डाउन करके सिंपल ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस में कन्वर्ट नहीं किया जा सकता। अगर यहाँ पे ऐसा रहता ना कि कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस, तभी जो रीजन है ना वो सही रहता। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, इसमें असर्शन जो है ना वो ट्रू है लेकिन रीजन जो है ना वो फॉल्स है।